जब करोडों आखों में सुकून की मुस्कान जलती है, इलाज के लिए बेहतर और नजदी की सुविधाई मिलती होगा, तो सपना साकार होता है सर्वे संतु निराम आयाका। माननिय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के यशस्वी नेत्रित्व में स्वास्तिय सुविधाईं आज जन जन के लिए सुगम हुई है। स्वच्छ जीवन शैली, एक प्रकार चे प्रिवेंटिव हेल्थ के साथ जुड़े हुए जो बिहेवियरल विशे होते हैं, जो सरकार की प्रात्विक जिम्मेवारियां होती हैं, उन सारे विशे उपर हमने काफी जोड दिया है। और इसी श्रिंखला में टाटास मारक केंद्र, परमानू उर्जा विभाग भारत सरकार द्वारा, पंजाब वा आसपास के राज्यों की जनता को समर्वित हैं। S.A.S. नगर न्यू चंडिगर में बना होमी भाभा कैंसर अस्पताल वा अनुसंधान केंद्र। विश्वस तरिये कैंसर उपचार उप्रदान करने के लिए भारत सरकार द्वारा 664 करोड रुपए की लागत से तयार अत्या धुनिक तक्नीक से सुसज्य 300 बेड की क्षमता का ये कैंसर अस्पताल 51 एकड के क्षेत्र भल में बना है। यहाँ पर सर्जिकल उंकॉलजी, मेडिकल उंकॉलजी, रेडियो डाइग्नोसिस, रेडियो थेरपी, कीमो थेरपी, प्रिवेंटिव उंकॉलोजी जैसी सुविधाओं के साथ साथ कैंसर के उपचार से जुड़ी और भी कई सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएंगे। परमानू उर्जा विभाग भारत सरकार के अंतरगत एक सहायक अनुसंधान संस्था टाटास मारक केंद्र कैंसर के उपचार के लिए पूरे देश में अग्रणी अस्पतालों में से माना जाता है। और पंजाब सहित उत्तर भारत के कैंसर रोग्यों के लिए आशा की बन रहा है। माननीय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी के कर कमलो द्वारा आज होमी भाभा कैंसर अस्पताल वा अनुसंधान केंद्र किया जा रहा है राश्ट्र को समर्पित।